हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज का जो वीडियो है ये S S C G D का पार्ट थ्री है। तो चलिए देखते हैं कि इसके gk के क्वेश्चंस क्या आए हुए हैं और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस क्या क्या है। पहला है इसमें, अशोक के शिलालेखों में किस लिपि के सबसे अच्छे उदाहरण मिलते हैं? आपके ऑप्शंस दिए गए हैं शारदा, ब्राह्मी, कदम, ग्रंथ। इसमें से ऑप्शन नंबर दो ब्राह्मी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, काकोरी षड्यंत्र केस के लिए किन स्वतंत्रता सेनानियों को फांसी दी गई थी? विकल्प है चितरंजन दास और वासुदेव बलवंत फड़के, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाकुल्ला खान, खुदीराम बोस और चंद्रशेखर आज़ाद, कृष्ण जी गोपाल कर्वे और बाघा जतिन। तो ये सब हम सभी जानते हैं कि ऑप्शन नंबर जो टू है इसमें वो सही आंसर होगा, राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खान। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, मुगल सेना के खिलाफ लड़ते हुए सिंहगढ़ किले के सफल बचाव में किस मराठा योद्धा की मृत्यु हुई थी? विकल्प है बाजी पसालकर, तानाजी मालुसरे, चीमाजी अप्पा, बाजी प्रभु देशपांडे। विकल्प नंबर दो तानाजी मालुसरे सही आंसर है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी कृष्णा की सहायक नदी नहीं है? इसके विकल्प है वेन्ना, कोयना, भीमा, बेतवा। तो ऑप्शन नंबर फोर बेतवा सही आंसर है। gk के क्वेश्चन है जो कि आप किसी भी पोस्ट के लिए अगर तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए उपयोगी है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ में कौन सा आदिवासी त्योहार आदिवासियों की देवी केसरपाल केसरपालीन को समर्पित है? ऑप्शन है इसमें मिंजर, मदाई, सरहुल, पुलिकाली। विकल्प नंबर दो मदाई सही आंसर है। अगला सवाल है, केंद्रीय बजट दो हज़ार अठारह में खाली जगह को पाँच सात पाँच जीरो करोड़ आवंटित किए गए। विकल्प है आपके सौभाग्य योजना, ऑपरेशन ग्रीन, राष्ट्रीय आजीविका मिशन, उज्ज्वला योजना। तो इसमें से विकल्प नंबर तीन राष्ट्रीय आजीविका मिशन सही आंसर है। नेक्स्ट है, भांगड़ा नृत्य किस राज्य में लोकप्रिय है? विकल्प है Puducherry, Rajasthan, Maharashtra, Punjab. Option number four Punjab सही आंसर है। ये क्वेश्चन अभी हाल ही में जो एम्स की एग्जाम हुई थी उसमें भी पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली जगह को छोड़कर निम्न सभी भाई बहनों को दादा साहब फाल्के पुरस्कार मिला। विकल्प है बी आर चोपड़ा और यश चोपड़ा, महेश भट्ट और विक्रम भट्ट, लता मंगेशकर और आशा भोसले, राज कपूर और शशि कपूर। तो विकल्प नंबर दो महेश भट्ट और विक्रम भट्ट, इन्हें जो है वो दादा साहब पुरस्कार जो अवार्ड है वो नहीं मिला हुआ है। और ये जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है ये फिल्म जगत से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्योमकेश बख्शी स्टोरीज के लेखक कौन है? विकल्प है सत्यजीत रे, शरदिंदु बंदोपाध्याय, ऋत्विक घाटक, डेविड डेविडर। तो विकल्प नंबर दो शरदिंदु बंदोपाध्याय ये जो है वो करेक्ट आंसर है। अगला सवाल है, किस राजनीतिक पार्टी का चुनाव चिन्ह हाथी है? विकल्प है राष्ट्रीय जनता दल, राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, बहुजन समाज पार्टी। तो विकल्प नंबर चार बहुजन समाज पार्टी ये सही आंसर है। अगला सवाल देखते हैं, दो हज़ार अठारह उन्नीस में मध्यम स्टेपल किस्म के कपास का न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना निर्धारित किया गया है? विकल्प है इसमें उन्नीस सौ पचास प्रति क्विंटल, पाँच हज़ार एक सौ पचास प्रति क्विंटल, दो हज़ार चार सौ तीस प्रति क्विंटल, दो हज़ार आठ सौ संतानवे प्रति क्विंटल। तो इसमें से ऑप्शन नंबर दो पाँच हज़ार एक सौ प्रति क्विंटल ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक साधारण पेंडुलम टी की अवधि और उसकी लंबाई एल के बीच का संबंध खाली जगह है। जी गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण है और इसके विकल्प दिए हैं जिसमें से जो ऑप्शन नंबर टू है T equals to two pi और ये ब्रैकेट में दिया है L upon G, L by G, ये सही आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसर्ग खाली जगह दस घातांक पंद्रह के गुणक के बराबर है। तो इसमें जो है ऑप्शन है ई एक्स है, फेमटो, पेटा, एटो। तो इसमें से जो ऑप्शन नंबर थ्री है पेटा, ये सही आंसर है। अगला सवाल है, जोजिला दर्रा किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? विकल्प है लद्दाख पर्वतमाला, धौलाधार पर्वतमाला, पूर्वी काराकोरम पर्वतमाला, जासंकर पर्वतमाला। तो इसमें से ऑप्शन नंबर फोर जासंकर पर्वतमाला सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने फाइनल में किस देश की टीम को हराकर अंडर नाइनटीन क्रिकेट विश्व कप दो हज़ार अठारह जीता? विकल्प है ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, इंग्लैंड, दक्षिण अफ्रीका। विकल्प नंबर एक ऑस्ट्रेलिया ये करेक्ट आंसर है।
अगला जो सवाल है, दो हज़ार अठारह एशियाई खेलों में किस भारतीय ने पचास किलोग्राम महिला फ्रीस्टाइल कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता? विकल्प दिए हैं कविता देवी, साक्षी मलिक, बबीता कुमारी, विनेश फोगट। तो विकल्प नंबर चार विनेश फोगट ये सही आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया है ये सब्जेक्ट के रिलेटिंग ही है। इससे अगला वाला, कर्नाटक के राष्ट्रकूट वंश का पहला और सबसे महत्वपूर्ण राजा कौन था जिसने बादामी के चालुक्यों को हराया था? विकल्प इसके दंतीदुर्ग, बिंदुसार, उत्तम, हरिहर। विकल्प नंबर एक दंतीदुर्ग इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में व्यापार की स्वतंत्रता की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? विकल्प है आयरलैंड, यूनाइटेड किंगडम, ऑस्ट्रेलिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इसमें से विकल्प नंबर तीन ऑस्ट्रेलिया सही आंसर है। ये एक तरह का स्टैटिक gk है जो बदलता नहीं है, बार बार एग्जाम्स में ये रिपीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नवंबर दो हज़ार अठारह के अंत में म्यूचुअल फंड का आश्रित आधार खाली जगह था। विकल्प है सैंतालीस लाख करोड़, उन्नीस लाख करोड़, चौबीस लाख करोड़, इकतीस लाख करोड़। तो विकल्प नंबर तीन रुपीस ट्वेंटी फोर लाख करोड़ यानी कि चौबीस लाख करोड़ रुपए ये सही आंसर है। अगला जो सवाल है, किस मिश्र धातु में निकेल, तांबा और जस्ता होते हैं? विकल्प दिए गए हैं आपके इसमें bell metal, rose metal, German silver, टांका सोल्डर। तो इसमें से option number three German silver ये सही आंसर है। अगला सवाल है, उन्नीस सौ संतानवे उन्नीस सौ संतानवे में मिस वर्ल्ड का खिताब किसने जीता? विकल्प है आपके इसमें Tara Ann Fonseca, Rita Faria, Diana Hayden, Zeenat Aman. तो विकल्प नंबर तीन डायना हेडन यह सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाली जगह कंधे को त्रिकोणीय मांसपेशियां हैं। विकल्प है चर्वणिका, साट्रो सार्टोरियस, स्नायुजाल, अंशच्छद पेशी। तो इसमें से विकल्प नंबर फोर अंशच्छद पेशी करेक्ट आंसर है।
अगला सवाल है, मंगल ग्रह के वातावरण में अधिक मात्रा खाली जगह की है। विकल्प है ammonia, hydrogen, oxygen, carbon dioxide. तो इसमें से option number four carbon dioxide सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के किस संशोधन में बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली को मान्यता प्राप्त भाषाओं की सूची में जोड़ा गया? विकल्प है बानवा संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन, एक सौ एकवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार सोलह, एक सौ तीनवां संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार अठारह। तो इसमें से विकल्प नंबर एक बानवा संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार तीन सही आंसर है। तो ये gk के क्वेश्चंस थे। इसके बाद इस पेपर में जो है वो मैथ्स का पोर्शन शुरू हो रहा है। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आ रहा होगा और ऐसे ही वीडियो से और अपनी तैयारी को अच्छा रखिए। इसमें इंग्लिश का पोर्शन भी दिया हुआ था। अब जो पोर्शन है वो हिंदी का है, जिसमें से हम पहला क्वेश्चन देखते हैं कि दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, यानी कि कुछ गलत है। वाक्य दिया गया है, शाम की खराब स्थिति को देखकर मुझे दुख और क्षोभ हुए। तो विकल्प दिए हैं, खराब स्थिति को देखकर मुझे दुख और क्षोभ हुए शाम की। तो विकल्प नंबर तीन और क्षोभ हुए, ये यहाँ सही आंसर है, यानी कि इस वाक्य में और क्षोभ हुए में त्रुटि है। नेक्स्ट जो आंसर है, सॉरी नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मैं पौधे खाली जगह रहा हूँ। विकल्प है खा, जगह, भगा, लगा। तो इसमें से ऑप्शन नंबर फोर लगा, मैं पौधे लगा रहा हूँ। अगला सवाल है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। विकल्प है इसमें, यदि आप अपनी और अपनी परिवार की भलाई चाहते हो तो यहाँ से चले जाओ।
इस वाक्य में विकल्प दिए गए हैं, यदि आप अपनी और अपने परिवार की भलाई चाहते हो तो यहाँ से चले जाओ। तो इसमें से विकल्प नंबर दो और अपने परिवार की, ये यहाँ पे त्रुटि है, इसमें यहाँ पे इस तरह से आएगा और अपने परिवार की, तो ये यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर टू, ये यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटखेलियां सूझना मुहावरे का अर्थ। विकल्प है ईर्ष्या करना, मजाक उड़ाना, दिल्लगी करना, व्यंग करना। विकल्प नंबर तीन दिल्लगी करना, ये इस मुहावरे का अर्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को परिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। वाक्य दिया गया है, उसकी शिकायत पूर्णतया सही थी। विकल्प है इसमें अधिकतम, लगभग, अक्षरस, प्रतिशब्द। तो इसमें से ऑप्शन नंबर तीन अक्षरस, ये जो है ये सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। इसमें वाक्य दिया है, कक्षा के सभी छात्र गुरुजी की आदर करते हैं। विकल्प है सभी छात्र कक्षा के करते हैं गुरुजी की आदर। तो इसमें विकल्प नंबर चार गुरुजी की आदर, यहाँ जो वाक्य है ये त्रुटि वाला है। इसमें जो है वो इस तरह से आएगा गुरुजी का आदर, तो ये यहाँ सही ऑप्शन हो जाएगा option number four. Next question देखते हैं, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, तीव्र बुद्धि वाला। तो विकल्प दिए हैं इसके दुर्बुद्धि, कुशाग्र बुद्धि, मंद बुद्धि, अल्प बुद्धि। विकल्प नंबर दो कुशाग्र बुद्धि, ये यहाँ सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो ये जो है वो सारे ही एक जैसे ही प्रोनाउंस होंगे, साक्षर, सक्षर, साक्षर, साक्षर। तो विकल्प नंबर जो फोर है साक्षर, ये सही आंसर है। जैसे इसमें जो है वो मात्राओं का भी आपको ध्यान रखना है और कौन सा स है जो एक जैसे, क्योंकि इनका प्रोनाउंस जो है लगभग एक समान है, तो हमें देखना है कि किस तरह से इसका वाक्य जो किस तरह से शब्द है वो सही होगा। जैसे ऑप्शन नंबर थ्री साक्षार और ऑप्शन नंबर फोर साक्षर, तो ये एक जैसी है लेकिन इसमें मात्रा का फर्क है, तो हमारा ऑप्शन नंबर फोर जो है वो सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को परिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। वाक्य दिया है, जिसने मन रूपी मतवाले हाथी को वश में कर लिया वही सच्चा शूरवीर है। विकल्प है इसमें उद्विग्न, मदमस्त, व्याकुल, आकुल। तो जो इसमें रेखाखंड वाला वाक्य है मतवाले, उसके लिए ऑप्शन नंबर टू मदमस्त सही आंसर है। नेक्स्ट जो है वो कॉम्प्रिहेंशन है, यानी कि गद्यांश दिया हुआ है। तो ये इस तरह से दिया है, किताबें हमारी सबसे अच्छी खाली जगह है। किताबें आत्मा और मन के लिए भोजन है। पुस्तकें हमारे दुखों में हमें खाली जगह दे सकती है और जीवन की चिंताओं को भूलने में मदद कर सकती है। ये जीवन में सबसे खाली जगह का रहस्य सिखाती है। ये जीवन के अंधेरे में खाली जगह दिखाती है। ये हमें सिखाती है कि बुराई पर अच्छाई की खाली जगह होती है। तो ये विकल्प दिए हुए हैं इसमें इस तरह से कि एक दो तीन चार पाँच ये खाली जगह दी हुई है और हमें विकल्पों को देख के बताना है, चूज करना है कि कौन सा इन खाली जगहों में आएगा। जिसमें से पहला है, पहला क्वेश्चन ये है, गद्यांश के संकेतिक रिक्त स्थान एक के लिए उपयुक्त शब्द कौन सा होगा? तो इसमें उपयुक्त शब्द जो है वो दोस्त होगा कि किताबें हमारी सबसे अच्छी दोस्त हैं। किताबें आत्मा और मन के लिए भोजन है। पुस्तकें हमारे दुखों में हमें खाली जगह दे सकती है। तो विकल्प नंबर दो में सांत्वना, वेदना, अशांति, तकलीफ, इसमें से ऑप्शन नंबर फर्स्ट सांत्वना आएगा। गद्यांश में संकेतिक रिक्त स्थान तीन के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो तीन के लिए जो उपयुक्त शब्द है उसके विकल्प है विफलता, दरिद्रता, निष्फलता, सफलता। तो ऑप्शन नंबर फोर सफलता जो है वो सही आंसर है यहाँ। नेक्स्ट खाली जगह यानी कि चौथी खाली जगह के लिए हमें देखना है उपयुक्त शब्द क्या है। विकल्प है भय, आशंका, रोशनी, भ्रम, जिसमें से ऑप्शन नंबर थ्री रोशनी सही आंसर है। जो पांचवी खाली जगह है उसमें ऑप्शंस दिए गए हैं पराजय, विजय, अजय, विजेता। तो ऑप्शन नंबर दो विजय सही आंसर है। ये हमें सिखाती है कि बुराई पर अच्छाई की विजय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। खग, पक्षी, पशु, कबूतर, तोता। तो इसमें से ऑप्शन नंबर फर्स्ट पक्षी सही आंसर है। खग का पर्यायवाची पक्षी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए शब्द का विलोम चुने। मांसाहारी, तो इसके विकल्प दिए हैं शाकाहारी, निरंकारी, बलिहारी, निराहार। विकल्प नंबर एक शाकाहारी सही आंसर है।
नेक्स्ट है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। लगता है आज खाली जगह होगी। विकल्प है बादल, सूर्य, दिन, वर्षा। ऑप्शन नंबर फोर वर्षा सही आंसर है। लगता है आज वर्षा होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाश्वत का विलोम शब्द। विकल्प है इसके क्षणिक, अस्थायी, स्वस्थ, चिंतन सॉरी चिरंतन। तो विकल्प नंबर फर्स्ट क्षणिक सही आंसर है। शाश्वत का अर्थ होता है हमेशा, यानी कि जो हमेशा रहे, और क्षणिक यानी कि पल भर के लिए। तो विकल्प नंबर एक यहाँ सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। रास्ता दिखाने वाला। विकल्प है समदर्शी, राह पथिक, मार्गदर्शक, दूरदर्शी। तो विकल्प नंबर तीन मार्गदर्शक सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। एक विद्वान ने परीक्षा की खाली जगह आग से की है। तो इसमें विकल्प है उपेक्षा, अपेक्षा, तुल्य, तुलना। तो जो सही शब्द है वो तुलना है। एक विद्वान ने परीक्षा की तुलना आग से की है। <coughs> सॉरी रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। आजकल चोरों खाली जगह गिरोह सक्रिय है। तो इसमें दिए गए हैं शब्द से, को, का, पर। तो इसमें जो सही आंसर है वो है का। आजकल चोरों का गिरोह सक्रिय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डकार जाना मुहावरे का अर्थ है हड़प लेना, खुलेआम कहना, हानि उठाना, कठिन काम। इसमें से विकल्प नंबर एक हड़प लेना सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। विपत्ति, इसके जो शब्द दिए गए हैं मुसीबत, कष्ट, जटा, जटिल। इसमें से ऑप्शन नंबर फर्स्ट मुसीबत सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को परिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। जीवन में उन्नति चाहते हो तो परिश्रम करो। विकल्प है अग्रगण्य, उच्चता, अग्रसर, विकास। तो उन्नति का जो आ, सही आंसर है वो विकास है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। इसमें हमें वर्तनी देखनी है, यानी कि हमें मात्राओं का भी ध्यान रखना है। दिवास, दिवस, दिवस, दिवस। तो इसमें से ऑप्शन नंबर टू दिवस सही आंसर है।
तो आज का वीडियो यहीं तक। ये इसमें से जो है बहुत सारे क्वेश्चंस रिपीट भी हुए, जैसे कि जो वर्तनी से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं वो आते ही हैं और नृत्य वाले भी आते हैं। ये एम्स में भी आया हुआ था क्वेश्चन नृत्य वाला। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा।